हाई मैं हूँ आपका दोस्त और आपके चैनल का होस्ट महेंदर मन्वर और आज फिर से एक न्यू लॉग आपके लिए मैं लाया हूँ मैं अभी जा रहा हूँ पुना सीटी में जो कोंडवा है कोंडवा से जा रहा हूँ रेलवे स्टेशन और रेलवे स्टेशन से मैं जाओंगा रूबी हॉल क्लिनिक तो कोंडवा से अगर आपको पुने रेलवे स्टेशन या रूबी हॉल क्लिनिक जाना है तो आप किस पकार से जा सकते हो, रोड किस पकार से है, इसी सारी बातों का लेखा जो का इस व्लॉक के मादिम से मैं आपको देने वाला हो आप यह देख सकते हैं, जाते समय लोकशायर अन्ना भौव साथे जोग लगता है उसके आगे कोंडवा जैसी हम पार करते हैं, तो यह बहुत ही बढ़िया ऐसा फ्लाइवर अभी नया नया बना है, पहले में जाता था तो यह फ्लाइवर नहीं बना था, और पुना सीटी की हम बात करेंगे, तो यह क्लीन अन नीट सीटी है, वहां की रोड भी बहुत क्लीन अनिट सीटी है, जब आप कोंडवा से पूना स्टेशन के तरफ आप जाते हो, तो यह देखो, कमांड हस्पिटल लगता है, मिल्टरी का बहुत बढ़ा हस्पिटल है, और मिल्टरी की बहुत सारी शाका है भी आपको यहां मिल जाएंगी, तो मेरे हिसाब से यह जो कंडव से पूर्णे जाने वाला जो रास्ता है, वो बहुत सही रास्ता है, दिन में अगर जाएंगे, तो बहुत बीडबाड़ वाला रास्ता होता है, लेकिन आप सवरे सवरे गुजरेंगे, तो इस रास्ते पर इतना ट्राफिक में होता है, अब बात करते हैं डिस्टेंस की, त अराम से लग जाते हैं अगर आपको बायबस भी जाना है तो बायबस भी आप जा सकते हो बहुत सस्ता ट्रावलिंग होता है लेकिन अगर आप अटो की बात करेंगे तो आटो वाले भाय आपको सव रूपे से लिखे 200-300 रूपे तक लेते हैं क्योंकि अक्सर मैं जब जब भी कुने रेल्वे स्टेशन पर उत्रा हूँ और मुझे कोंड़वा जाना रहता है तो कभी भी सव या देड़ सुरूपे के नीचे कोई आटो वाला तयार नहीं होता है तो आपको थोड़ा किराया लग सकता है तो मीटर वालेब वाले से जाएंगे तो भाव्टावकर ने की कोई ज़रूरत नहीं है और बस से जाएंगे तो और वह सबसक्राइब क्वाइब बस से जाना यस में जो पर कि जिरो किलोमेटर पर हम आ चुके हैं और यहां से पूने रेलवे स्टेशन अभी बहुत ही नजदिक है और पूना रेलवे स्टेशन का रोड पार करते हुए मुझे जाना है वहां का रूबी हॉल क्लिनिक जो ससुन हास्पिटल के पास में हैं आप देख सकते हो और वह आज को यह भाग अच्छा लगा तो मेरे चोटीचे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना और इसी के साथ मैं यह चोटा साल लाग यही कतम करना चाहूंगा धन्यवाद